Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मात्र दो से तीन चीज़ों से बनने वाला एकदम नया और बहुत ही ज़्यादा tasty nashta. एक बार आप इस नाश्ते को बनाकर खाएंगे तो बार बार बनाना चाहेंगे। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस चटपटे से नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर ले। साथ में जो घंटी आती है उसे भी ज़रूर प्रेस कर दे ताकि हमारे चैनल पर जब भी नई वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन यानी कि मैसेज आपको मिल सके और आप फटाफट से वीडियो को वॉच कर सकें। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस चटपटे से नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक कच्चा आलू, इसे हम अच्छे से पील कर लेंगे। तो यहाँ पर आप चाहें तो कच्चे आलू की जगह पर उबले हुए आलू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन कच्चे आलू से हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा क्रंच आता है। तो यहाँ पर हमने आलू को अच्छे से पील करके वॉश कर लिया है। तो अब इस तरह के महीन वाले ग्रेटर से अपने आलू को हम अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। आपके पास जिस तरह का भी कद्दूकस है आप उसे अपने आलूओं को अच्छे से ग्रेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने अपने आलूओं को अच्छे से ग्रेट कर लिया है। तो अब फटाफट से इन तैयार किए हुए लच्छे को हम अच्छे से वॉश कर लेंगे ताकि इसके अंदर जो भी गंदगी और स्टार्च वगैरह वो निकल आए। तो चलिए इसे वॉश कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने आलू के लच्छे को अच्छे से वॉश कर लिया है। अगर आप अपने नाश्ते को थोड़ी देर में बना रहे हैं तो आप इन आलू के लच्छे को पानी में डाल के रखिए, इससे आपके आलू के लच्छे बिल्कुल भी काले नहीं पड़ेंगे। तो यहाँ पर हमने आलू के लच्छे को फटाफट से बनाना है, इसलिए हम अब चलते हैं अपनी गैस की तरफ। तो यहाँ पर हम एक पैन ले लेंगे और उस पर हम ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच के करीब ऑयल। ऑयल आप कोई सा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे तो आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितना साबुत जीरा। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितनी सफ़ेद तिल। इस नाश्ते में तिल का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है तो ज़रूर से डालिएगा। एक चौथाई चम्मच जितना हम इसमें ऐड करेंगे रेड चिली फ्लेक्स और इन सभी चीज़ों को हम मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भुनने देंगे। जैसे ये हल्की सी भुन जाएगी हम इसमें ऐड करेंगे अपने कद्दूकस किए हुए आलू और इन सभी चीज़ों को डालकर हम इसे एक सेकंड के लिए भून लेंगे। तो यहाँ पर इसे हम हाई फ्लेम पर अच्छे से भूनेंगे। जैसे ही आलू अच्छे से भुन जाएंगे हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो नमक आपको इसी स्टेज पर डालना है, इससे हमारे आलू के लच्छे बहुत ही जल्दी कुक हो जाते हैं। तो नमक को हमने इसमें अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो पानी आपको एक कप या फिर एक बड़ी ग्लास जितना ही डालना है, इससे ज़्यादा नहीं डालना है। तो पानी डालकर अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम बॉयल आने तक पकाएंगे। तो चलिए फ्रेंड, इसमें बॉयल आने देते हैं। तो एक से दो सेकंड में हमारे पानी में अच्छे से बॉयल आने लगेगा और हमारी जो आलू का कलर है वो भी थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। तो जब हमारे आलू 50% तक कुक हो जाएंगे तब हम इसमें ऐड करेंगे सूजी। तो सूजी आप मोटी या महीन कोई भी ले सकते हैं, जो भी आपके घर में खाई जाती हो। तो यहाँ पर हमने इस तरह की महीन वाली सूजी का इस्तेमाल किया है, इससे हमारा नाश्ता बहुत ही ज़्यादा क्रंची बनता है। तो अब अपने गैस की फ्लेम को हम एकदम लो कर देंगे। लो फ्लेम पर ही हम अपनी सूजी को इसमें ऐड करेंगे ताकि हमारी जो सूजी है वो अच्छे से पानी को अपने अंदर अब्जॉर्ब कर ले और काफ़ी अच्छे से कुक हो जाए। तो सूजी को डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और गैस की फ्लेम एकदम मीडियम रखेंगे ताकि हमारी जो सूजी है वो अच्छे से कुक हो।
तो यहाँ पर इसे हम बराबर चलाते रहेंगे जब तक कि हमारी जो सूजी है वो अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाती। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है और हमारी जो सूजी है वो काफ़ी अच्छे से कुक हो गई है। तो अब इसे हम दो सेकंड के लिए ढक कर रख देंगे। इसी तरह से गैस की फ्लेम को ऑन ही रहने देंगे। बस दो सेकंड के लिए हमें इसे ढक कर रखना है ताकि हमारी सूजी अंदर तक अच्छे से पक जाए। दो सेकंड के बाद जब हमारी सूजी अच्छे से कुक हो जाएगी, आप देखेंगे काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है, तब अपने गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पर मैं आपको इसके अंदर का टेक्सचर भी दिखा देती हूँ कि बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गई है और इसमें बहुत ज़्यादा मॉइस्चर नहीं है। अगर आपको इसके अंदर पानी की कमी लग रही है तो आप इसमें थोड़ा सा गर्म पानी और ऐड कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से सूजी का डो रहेगा तो हमारा नाश्ता बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। तो इसे हम इसी तरह से छोड़ देंगे ताकि हमारी सूजी का डो ठंडा हो जाए और तब तक अपनी हम स्टफिंग की तैयारी कर लेंगे।
तो स्टफिंग तैयार करने के लिए हम सिर्फ एक चीज़ का इस्तेमाल करेंगे, वो है प्याज। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप प्याज की जगह किसी और सब्ज़ी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि मटर या फिर आप कॉर्न का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च और थोड़ी सी कुटी हुई अदरक। इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे खूब सारा फ्रेश बारीक कटी हुई हरी धनिया और इन सभी चीज़ों को डालने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो नमक यहाँ पर हम इस टाइम पर ही इसमें ऐड कर देंगे क्योंकि हम स्टफिंग को बहुत ज़्यादा देर तक छोड़ेंगे नहीं। अगर आप बहुत ज़्यादा देर तक छोड़ रहे हैं तो आप इसमें नमक सबसे लास्ट में ऐड कीजिएगा। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितनी अजवाइन। अजवाइन का टेस्ट इस नाश्ते में बहुत ही अच्छा आता है। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितना भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच हम इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला पाउडर और आधा छोटा चम्मच के करीब हम इसमें ऐड करेंगे लाल मिर्च का पाउडर। अगर आप बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं खाते तो आप लाल मिर्च को स्किप कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जितना अमचूर पाउडर। तो यहाँ पर अमचूर पाउडर की जगह पर आप नींबू के रस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सारी चीज़ों को हम इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे। सारे मसाले अच्छे से आपस में मिक्स हो जाएंगे। तो अब हम इसे साइड में रख देंगे और फटाफट से अपने नाश्ते के लिए एक स्लरी तैयार कर लेंगे। तो स्लरी बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बोल में डालेंगे एक छोटा चम्मच जितना कॉर्नफ्लावर और दो छोटे चम्मच जितना हम इसमें ऐड करेंगे चावल का आटा। चावल का आटा और कॉर्नफ्लावर से हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा क्रंच आता है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितना साबुत जीरा। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच जितना रेड चिली फ्लेक्स। अगर आप एक्स्ट्रा स्पाइसी नहीं खाते तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच जितनी सफ़ेद तिल, जो टोटल ऑप्शनल है लेकिन इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। थोड़ा सा हम इसमें ऐड करेंगे नमक चुटकी भर, क्योंकि हमने सूजी में भी नमक ऐड किया है और स्टफिंग में भी। इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे खूब सारी फ्रेश बारीक कटी हुई हरी धनिया और इन सभी चीज़ों को डालकर हम इसे पहले ड्राईली अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएंगी उसके बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका हम एक बैटर तैयार करेंगे। तो बैटर बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं, तो बस इतना बैटर आपको बनाना है। तो यहाँ पर बैटर बनकर रेडी हो चुका है और इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो एकदम कोट करने वाली है। तो इसे हम साइड में रख लेंगे और फटाफट से अपनी सूजी के मिक्सचर को चेक कर लेंगे। तो देखिए ये काफ़ी अच्छे से ठंडी हो चुकी है।
तो जब ये अच्छे से ठंडी हो जाएगी, हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी फ्रेश बारीक कटी हुई हरी धनिया और इन सभी चीज़ों को डालकर हम इसे अच्छे से मसल लेंगे ताकि इसके अंदर जो भी लम्स वगैरह हो वो ब्रेक हो जाए और जब हम अपना नाश्ता बनाएँ तो वो एकदम स्मूथ बने, कहीं से भी क्रैक नहीं हो, कहीं से भी टूटे या फटे नहीं। तो इस तरह से आपको इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से मसलना है जब तक कि हमारा जो डो है वो अच्छे से आटे की तरह नहीं आ जाता। तो देखिए इसे हमने अच्छे से मसल कर चिकना कर लिया है। तो कुछ इसी तरह का स्ट्रक्चर होना चाहिए आपके इस डो का। हमारा ये डो रेडी है एकदम नाश्ता बनाने के लिए। इसके लिए हम इस तरह से थोड़े से डो को अपने हाथों में इस तरह से ले लेंगे और इसे हम अच्छे से स्मूथ कर लेंगे इसकी सरफेस को, यानी अच्छे से चिकना कर लेंगे। उसके बाद हम इसे एक कटोरी का शेप दे देंगे ताकि हम इसके अंदर अपनी स्टफिंग को फिल कर पाएँ। तो अब हमने जो अपनी स्टफिंग तैयार की है उसे हम एक से डेढ़ चम्मच के करीब जितने आपको पसंद है स्टफिंग उतनी आप इसमें फिल कर सकते हैं। इसके बाद अपने नाश्ते को हम अच्छे से सील कर देंगे। जो भी हमारा एक्स्ट्रा मिक्सचर निकलेगा उसे हम इस तरह से फिर से उस डो में जोड़ लेंगे और यहाँ पर हमारा ये पहला नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है। इसे आपको बिल्कुल भी प्रेशर नहीं देना है, हल्के हाथों से बनाना है। तो देखिए यहाँ पर हमारा पहला नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है। इसी तरह से अपने सारे नाश्ते को बनाकर रेडी करेंगे। तो यहाँ पर हमने अपने सारे नाश्ते को बनाकर रेडी कर लिया है और हमारा जो बैटर है वो भी अब रेडी हो चुका है। तो यहाँ पर बैटर की कंसिस्टेंसी मैं आपको दिखा रही हूँ। तो इसी तरह का बैटर आपको बनाना है ताकि ये अच्छे से कोट हो जाए। तो चलिए फ्रेंड, आप फटाफट से इन्हें फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक पैन में थोड़ा सा तेल गर्म होने के लिए रख देंगे। जैसे ही हमारा तेल थोड़ा सा गर्म हो जाएगा, अपने नाश्ते को सबसे पहले हम बैटर में डिप करेंगे। उसके बाद हम इसे डायरेक्ट तेल में डालेंगे। तो जब आप नाश्ते को तेल में डाल रहे हैं, आप अपनी गैस की फ्लेम एकदम मीडियम रखें ताकि आपके ऊपर बिल्कुल भी छींटे नहीं आए। इस तरह से आपको एक एक करके अपने नाश्ते को बैटर में डिप करते जाना है और इसे डायरेक्ट तेल में डालते जाना है। तो यहाँ पर हमने अपने सारे नाश्ते को डाल दिया है। तो अब अपने गैस की फ्लेम को हम हाई कर देंगे और इसे हम अच्छे से क्रिस्पी होने देंगे। एक मिनट के बाद जब हमारा नाश्ता एक साइड से अच्छे से कुक हो जाएगा, तब हम इसे पलट देंगे और पलट करके दूसरी साइड भी अच्छे से क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। क्योंकि यहाँ पर हमारी जो सूजी है वो ऑलरेडी कुक है तो इस नाश्ते को फ्राई होने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। मात्र पाँच मिनट में हमारा ये नाश्ता बनकर रेडी हो जाता है। तो यहाँ पर हमारे दोनों साइड से नाश्ता काफ़ी अच्छे से क्रिस्पी हो चुका है और इसमें बहुत ही प्यारा सा कलर आ चुका है। तो जब आपको लगे कि ये बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी हो गया है, तभी आपको इसे तेल से बाहर निकालना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा नाश्ता कितने अच्छे से क्रिस्पी हो चुका है। तो अब इन्हें हम फटाफट से तेल से बाहर निकाल लेते हैं और इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, बनकर तैयार हो चुका है हमारा ये चटपटा सा नाश्ता। आप देख सकते हैं कितनी कम चीज़ों में हमारा ये नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी होता है। एक बार आप इस नाश्ते को ज़रूर से ट्राई कीजिए और हमें कमेंट में बताइए कि आपको हमारा आज का नाश्ता कैसा लगा। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी नई मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye and take care and thanks for watching.